दमाद बेटा तो बहु बेटी क्यों नहीं बन सकती दोस्तों या कहानी एक मध्यम वर्गिय परिवार में रहने वाली आरती की जिने मायके को भूल कर ससुराल वालों को ही अपना घर बना लिया था लेकिन ससुराल वाले उसे अपने परिवार का सदस्य मानने को तयार ही नहीं थे उनके लिये तो घर के हर महत पूर्ण फैसले में बेटी और दमाद की सलाह महत पूर्ण थी घर के हर छोटे से छोटे फसलों में उसकी रहली जाती थी दमाद को बेटों से बढ़कर मान दिया जाता था लेकिन इस घर में आरती भी बहु थी फिर आरती बेटी क्यूं नहीं बन सकी तो लिये पढ़ते हैं यह खुबसूरत सी कहानी दमाद बेटा तो बहु बेटी क्यों नहीं बन सकती अगले महीने आरती के देवर अर्विंद की साधी थी घर में सब साधी की तैयारी में लगे हुए थे क्योंकि परिवार की ये आखरी साधी थी इसलिए सब लोग चाहते थे कि इस साधी को बहुत ही धोमधाम से किया जाए देवर भी एक कमपनी में चार्जर्ट अकॉंटर्ट था तो दहेज में भी खुप सारे रुपय मिले थे इसलिए आर्ती की सास ससुर दिल खोल कर खर्च कर रहे थे रसोई में खाना बनाने से पहले आर्ती सास से जरूर पूछती थी की आज खाने में क्या बनेगा उनके या अनुसार रोजाना घर में खाना बनता था आज सुबा भी आर्ती अपनी सास के कमरे में पूछने के लिए गई की आज खाने में क्या बनेगा आरती की सास सुधा जी ने कहा बहु आज खाना दो आदमियों के लिए एक्स्ट्रा बनाना क्योंकि दोपहर में तुम्हारी ननद और उनके पती नरेश जी आ रहे है अब बेटी की साधी में दीन ही कितने रह गए है हम लोग सोच रहे हैं कि आज साम को बाजार चल कर होने वाली बहु के सारे गहने आज ही खरीद ले आरती की मम्मी काकर वहां से कीचन की तरफ चली गई आरती सबजी काटते वे अपने मन में यही सोच रही थी जैसे नरेज जी इस घर के दमाद है वैसे ही मैं भी तो इस घर की बहु हूँ लेकिन मेरी साधी की भी आज पांच साल हो गए लेकिन इस घर के किसी भी मामले में मेरी सलाह नहीं ली जाती है बलकि मुझे सिर्फ बता दिया जाता है कि ऐसा हो गया वही नरेज जी ने ऐसी सलाह ली जाती है जैसे वह घर के दमाद नहीं बलके वही इस घर के मालिक है उन्ही के पैसे से यह घर चलता है इस घर में एक छोटा सा भी काम करना हो जैसे कि अगर दिवाली में घर में पुताई भी करना हो तो यह पूछा जाता है कि कौन सा कलर इस् है कि मैं इस घर की बाहूं नहीं सिर्फ नौकरानी बन कर रह गई हूं सबकी इच्छाओं के ख्याल रखना सबके मन पसंद का खाना बनाना यही मेरा दिन कि इन चर्य हो गया मुझे तो मख्य जी ने एक बार भी नहीं कहा कि बहूं तुम भीktó साथ चल लेना मेरी सासुअ दमा जी के आगे तो मेरे पती नरेश जी का भी कोई वेल्यू नहीं करती थी और नरेश जी हो तो किससे सिकायत किया जाए कई बार अपने सस्राल वालों का इस तरह से पराई जैसा वहवार देखकर आरती का मन बहुत दुखी हो जाता था क्योंकि उसे अपने सस्राल को अपने माई के सी भी जादा तवज़र देती ही कही बार उसकी मां कहती थी कि बेटी 10-15 दिन के लिए माय के आ जा लेकिन यही सोच कर माय के सिर्फ एक दो दिन के लिए जाती थी की ससराल में उसके ससुर का ख्याल कौन रखेगा उनके पती के लिए नास्ता और लंच कौन बनाएगा दोपहर होते ही घर के बाहर कार की होरन सुनते आरती ने खिड़की से नीचे देखा तो ननद और नन्दोसी ही थे उसने जाकर दरवाजा खोल आरती ननद उनके पती से 10 साल बड़ी थी इसलिए अपनी ननद और जीजा जी को पैर चू कर परनाम किया लेकिन उसकी ननद ने इस तरह से वहवार किया जैसे आरती उसकी भाबी ना होकर इस घर की नकुरानियम उसने आरती की हाल चाल भी नहीं पूछी और सिधे अपने मा के कमरे में चली गई लेकिन नरेज जी ने आरती का हाल चाल पूछा और बाहर ही सोफे पर बैठ गया थोड़ी देर में आरती ने उन्हें पानी और चाय पिलाया थोड़ी देर बार दरवाजे की बेल बजी आरती ने सोचा अब कौन आ गया उसने दरवाजा खोला तो देखा कि उसका पती दरवाजे पर खड़ा है आरती ने आश्चरे से पूछा अरे आप इतने समय क्या कोई खास बात है क्या नरेश ने बताया अरे तुम्हें पता नहीं क्या आज छोटे भाई के होने वाली पत्नी की जवेली खरिदने बजार जाना है माने तो सुबह ही मुझे कहा था लंच बाद आने के लिए मैं तुम्हें काना ही भूल गया था चलो तुम भी जल्दी से तयार हो जाओ लंच करने के बाद ही घर से निकल जाएंगी नरेश भी घर में आकर अपनी दीदी और जीजा को नमस्ते किया कुछ देर बाद सबने मिलकर एक साथ ही लंच किया लंच करने के बाद सभी लोग मार्केट जाने के लिए तयार हो जाते हैं रतनेस अपनी पतनी को आवाज देता है आरती और कितना देर लगाओगी तयार होने में जल्दी से चलो भाई लेट हो रहा है आरती की साथ ने अपने बेटे रखने से पूछा बेटा आरती कहा जा रही है रतनेस ने एक थूक में जवाब दिया कहा जा रही है मा जहां हम स जी और दीदी तो है ही ना फिर बाजार से आते आते भी लेट हो जाएगा अगर बहु घर में रहेगी तो रात का खाना तो बना कर रखेगी आर्थी अपने कमरे से निकलने वाली थी तब तक अपनी सास की कड़कावाच सुनकर वही रुख गई उसने जब सुना कि उसकी सास सुधा जी ने नहीं चाहती है कि वह उसके साथ बाजार जाए वह वही से अपने कमरे में वापस लाट गई और बिस्तर पर जाकर लेट गई ना चाहते वे भी उसकी आँखों में आसों की बूंदे जहरने की तरह बहने लगी रतनेस ने अपनी मां से कहा मान क्या हो गया है अगर आरती हमारे साथ चली जाएगी तो इस घर की आखरी साधी है फिर वह भी तो इस घर की बाहु है आरती को भी हमें साथ लेकर चलना चाहिए सुधा जी ने अपने बेटे रहने से कहा बेटा क्या यह साधी की आखरी खरीदानी है अरे आज तो बेटी है और दमाज चल ले जाएंगे, अभी तो बहुत सारा समान खरीदना है, बहु और तुम जाकर खरीदने रहना, किसने रोका है, अब तुम्हारे भाई को तो हुरसत है नहीं, कि आकर अपनी साधी का सौपिंग करे, उसकी सौपिंग तुम दोनों मिलकर देना, जाते जाते सुधा जी ने अप करती है अगली सुबा घर में बैट कर सब लोग नास्ता कर रहे थे नास्ते के दवरानी सुधा जी ने पती विक्रम जी से का घर की दिवारे किसी कलर से पुताई करवाना या भी फाइनल कर ही लेते हैं तभी दमाद नेरेज जी ने बताया कि एक एप आता है आप उसमें घर क की पिक्चर खीच कर अपलोड कर दिजिए और अपने अनुसार कलर कस कर हम यह देख सकते हैं कि हमारे घर पर कौन सा कलर अच्छा लग रहा है फिर क्या था थोड़ी देर में सब लोग में अपनी राय देनी शुरू कर दी कि कौन सी कलर घर ज्यादा अच्छा लग रहा है बहु आरती भी कीचन से जाकर देखने लगे और उसने कहा मम्मी जी अगर यहाँ पीक वाला कलर इस्तिमाल करे तो घर देखने में बहुत ही घर सुन्दर लगेगा। आरती का इतना बोला था कि सुदा जी ने कहा बहुत तुमसे किसी ने राय मांगा है जो आकर बीच में टपक पड़ी तुम कीचन में ही अच्छी लगती हो जाओ जाकर लंच की तयारी करो इस बार आरती को नहीं रहा गया मम्मी जी मैं भी इस घर की सदैसे हूँ मेरा भी हक ह घर के सही या गलत फैसलों में अपनी राय देना मैं कुछ नहीं बोलता हूँ इसका मतलब या नहीं है कि कोई भी मुझे कुछ भी बोल दे मैं आपको मा जैसी समझ कर मा देती हूँ लेकिन आपको लगता है कि अपने अपने बेटे के लिए बहु नहीं बलकि एक नकरानी लेकर आई है मैंने तो साधी के बाद अपने ससराल को ही अपना घर मान लिया लेकिन आप सब को जब भी मौका मिलता है मुझे परियापन का एहसास करा दिया जाता है मैं इस घर में सिर्फ घर के काम करने और खाना बनाने के लिए नहीं हूँ अगर आपको यही सब करना था तो आपको अपने बेटे के लिए बहु नहीं बलकि एक नौकराने ही ढूणना चाहिए था घर के किसी भी काम के लिए बहु याद आती है लेकिन साला मसवरा करने के लिए बेटी दमाद यात आते हैं पहली बार आरती को सब लोग इतना बोलते हुए सून रहे थे और सब चुप थे तभी आरती के पती रतनेस पहली बार अपनी पत्नी की तरफ से बोल पड़ा मा आरती ने कुछ गलत नहीं कहा यह तो ठीक कह रही है हम नहीं कह रहे हैं कि दीदी और जीजा जी की आप इज़त मत करो लेकिन कम से कम अपनी बहु आरती की बेज़ती भी तो मत करो मुझी भी कई बार ऐसा लगता है या घर मेरा नहीं बग्कि दीदी और जीजा जी का है कोई भी काम करने से पहले इसे ही सलाह ली जाती है हम यह भूल जाते हैं कि बहु किसी दूसरे के घर से आकर हमारे घर को स्वर्ग बना रही होती है हमारे घर के लिए उसने अपना सब कुछ निछावर कर दिया होता है लेकिन बहु की तयाक को कोई नहीं समझता इतने में रतनेस की दीदी बोल पड़े मा तुम क्या हमें इस घर में बेजती करने के लिए बुलाई थी हम यह जबजस्ती तो नहीं आते थे तुमने बुलाया तभी आये थे अब हम यहाँ एक पल के लिए नहीं रुकेंगे रतनेश की दीदी और जीजजी वहाँ से उठे और चल चल दिये दोस्तों आज कल घर वालों में परिवर्थित कल होने का एक मुख्य कारण यह भी है कि हम अपने घर में बेटे और बहु को उतनी पराध्मिकता नहीं देते हैं जितनी कि अपनी बेटी और दमात को जितनी को उने route, जोट झाकुट जोस्तों से परेवर्याशप्स परेवर्या में अपन बेटीओ और झाल जै कि क्वाश्वाश्स आने में वालों दितनी पनेश्iff पलावर्यारikk